जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, नमस्कार। तो बेटा एक अच्छी न्यूज आप सबके लिए ये है, और मेरी कोशिश यही होती है कि बच्चों आपको अच्छी न्यूज देते रहें ताकि आप पॉजिटिव बने रहें, और बेटा एक टीचर का काम ही यही होता है। तो मेरे प्यारे बच्चों, बहुत सारे बच्चे जिनके, जिनको लग रहा है उनका सिलेक्शन दो तीन नंबर से नहीं हो पाएगा, खासतौर से यूपी के बच्चे, उनके लिए बच्चों बहुत अच्छी न्यूज है। और गुड न्यूज क्या है अब हम आपको बताने जा रहे हैं। तो बच्चों गुड न्यूज ये है कि यूपी में टोटल 21 नए मेडिकल कॉलेज खुलने वाले हैं। मेडिकल कॉलेज 8 प्राइवेट और 13 गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज। और ये मैं नहीं बोल रहा हूं, अगर आप बच्चों ये साइट देखेंगे D G M E dot U P dot government dot in, तो बेटा इस साइट को अगर देखेंगे तो इन कॉलेजेस के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती के लिए ऑलरेडी एक महीने पहले ऐड आ चुका था और असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती शुरू हो गई है। तो सरकार तो ऐसा करेगी नहीं कि बैठा के पैसा देगी, इसका मतलब 100% neet 2024 की काउंसलिंग में ये कॉलेज ऐड होंगे। ये कॉलेज कौन से हैं बेटा? Autonomous state medical college Kushinagar UP, autonomous state medical college Pilibhit UP, autonomous state medical college Sultanpur UP, Mahatma Vidhur autonomous state medical college Bijnor, Kalyan Singh राजकीय medical college Bulandshahr, autonomous state medical college Lakhimpur Kheri, autonomous state medical college Kaushambi, government medical college Gonda UP, autonomous state medical college Auraiya, autonomous state medical college Akbarpur Kanpur Dehat, autonomous state medical college Robertsganj UP and autonomous government medical college Lalitpur and Baba Kinaram autonomous medical college Chandauli. ये 13 मेडिकल कॉलेज, 13 मेडिकल कॉलेज में बच्चों 1300 सीट, और अगर बच्चों 85% स्टेट कोटा है, और अगर हम लोग इसको देख ले बच्चों तो ये टोटल सीट होती है 1105। तो 1105 यूपी के बच्चों से भरी जाएगी, बाकी जो बची हुई सीटें 1300 में से हैं ये ऑल इंडिया से भरी जाएंगी। पूरी संभावना है या निश्चित रूप से neet 2024 में इन कॉलेजेस में काउंसलिंग होगी, और जब काउंसलिंग होगी तो इसका सीधा सीधा फायदा 1105 बच्चों को मिल जाएगा उत्तर प्रदेश के। तो 1105 बच्चों की इच्छा पूरी होगी, इनके आंसू पुछ जाएंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, इसके अलावा बच्चों 8 प्राइवेट कॉलेज भी है। तो मेरा आपसे ये कहना है कि अभी आप निराश परेशान रोना धोना मत शुरू करिए, अभी काउंसलिंग होने दीजिए। और आपको बहुत सारे बच्चों के हमारे फोन में मैसेज हैं, सर मेरा क्या होगा, 3 साल हो गए, 4 साल हो गए। तो थोड़ा सा बच्चों वेट करना चाहिए। और मेरी आदत है जब भी कोई अच्छी न्यूज आती है तो अपने प्यारे बच्चों से शेयर करने का मेरा मन होता है और मैं अपने को रोक नहीं पाता, इसीलिए बच्चों इतनी रात में ये वीडियो हम बना रहे हैं। और इस वीडियो में भी कुछ कमेंट करेंगे, अरे सर कहाँ खुलेगा। जो निगेटिव सोचने वाले होते हैं ना, वो हमेशा निगेटिव है। आप पॉजिटिव रहिए, खाना खाइए, चैन की नींद सोइए और काउंसलिंग का वेट करिए। और अगर नंबर बहुत कम है तो धीरे धीरे अपने को संभाल के बेटा अपनी जर्नी में लग जाइए। थैंक यू सो मच मेरे प्यारे बच्चों, एक अच्छी न्यूज़ थी, हमने सोचा आपके साथ साझा करें और मुझे उम्मीद है कि ये न्यूज़ आपको अच्छी लगेगी, क्योंकि इस न्यूज़ से बहुत सारे बच्चों का फायदा होगा। इसी तरह से पॉजिटिव न्यूज़ के लिए आप चाहें तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच बच्चों, जय हिंद, जय भारत।